Hello everyone, CMA Inter का सब्जेक्ट Financial Accounting ग्रुप वन का second paper, paper number six of hundred marks, काफी बड़ा सब्जेक्ट है एंड मैं ग्रुप वन में और पूरे के पूरे आठों subject of CMA Inter level पे इसको सेकंड सबसे लेंदी पेपर, अ, मैं इसको बोल सकता हूं after direct and indirect tax. Syllabus बहुत बड़ा है एंड institute ने नए सिलेबस के अंदर बहुत सारे एडिशनल टॉपिक्स डाल दिए, जिसके कारण इस सब्जेक्ट को रिवाइज करने में और इस सब्जेक्ट में एक्सेल करने में बच्चों को बहुत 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 मुश्किल होती है। किस तरीके से रिवाइज करें, क्या सीक्वेंस होना चाहिए रिवीजन का, कहां से शुरू करें, कहां से खत्म करें, कहां से प्रैक्टिस करें, एमसीक्यूज का क्या करें, थ्योरी को कैसे करें, ये सारे के सारे क्वेश्चन मैं आज इस वीडियो में आपको आंसर करना चाहता हूं। अगर आपको लगता है आपके पास टाइम कम है, 1.25x या 1.5x की स्पीड पे ये वीडियो देखे, बट पूरा वीडियो देखे, बीच में ना छोड़े। मैं आपको बहुत सारे रिसोर्सेज रिवीजन के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जो मैं आपको पूरे वीडियो में बताऊंगा। साथ-साथ सारी टिप्स दे रहा हूं, अगर ये टिप्स आप फॉलो करते हो, I guarantee exemption in financial accounting subject आपका 100% आएगा। सिर्फ आपको क्या करना है, मेरी कही हुई बात फॉलो करनी है, जो मेरे रिसोर्सेज है उनको फॉलो करना है एंड थोड़ा पेशेंट रहकर सब्जेक्ट को अच्छी तरीके से रिवाइज करना है। अगर आप ये कर लिए तो आप जिस दिन एग्जाम देकर आओगे और जिस दिन रिजल्ट आएगा आपका कमेंट रहेगा कि सर हमने स्ट्रैटेजी फॉलो की एंड हम एग्जेम्पशन आराम से स्कोर कर पाए, और हम यही स्ट्रैटेजी अब अपने दोस्तों को बताते हैं सो that वो भी एग्जेम्पशन स्कोर कर सके। तो चलिए आज के इस वीडियो में Financial Accounting के सब्जेक्ट के रिवीजन को डिकोड करते हैं, किस तरीके से करना है एंड इस सब्जेक्ट को जो काफी बच्चों को डरावना लगता है उस सब्जेक्ट को इजी बनाते हैं आपके लिए। सबसे पहली बात, क्योंकि ये बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, आपको सबसे पहले इस सब्जेक्ट के रिवीजन करने से पहले इसको दो भाग में डिवाइड कर लेना है। मेरा पहला टिप, आप हर सब्जेक्ट के लिए एक प्रैक्टिस कॉपी अलग बनाएं। Financial Accounting का जो प्रैक्टिस कॉपी होगा उसमें पेज नंबर वन में आप अपने सब्जेक्ट को दो पार्ट में डिवाइड करोगे, easy topics for you, tough topics for you. ये टॉपिक हर बच्चे के लिए अलग-अलग हो सकती है, सारे बच्चे के लिए सेम रहे जरूरी नहीं है। जो टॉपिक्स आपको ऐसा लगता है कि इसके क्वेश्चन मैं आराम से बना पाता हूं, जब भी कोई क्वेश्चन मेरे सामने आता है 90 टू 95% मैं खुद से क्रैक कर लेता हूं, वो हो गई आपके लिए इजी टॉपिक। हो सकता है basics, BRS, bills of exchange, depreciation, फिर, अ, chapters like insurance claim, department का चैप्टर हो गया। ये सारे चैप्टर्स ऐसे हैं जो आप बहुत इजीली एग्जीक्यूट, रेक्टिफिकेशन आपने बचपन में भी पढ़ रखा है, आपकी प्रैक्टिस भी है और कोई क्वेश्चन आता है तो आप ट्राई करते हो तो आपसे बन जाते हैं। इनको आपने इजी टॉपिक्स में डाल दिया। बट मैं वापस बोल रहा हूं, हर जन के लिए ये लिस्ट अलग-अलग होगी। टफ टॉपिक्स बना लो, जो टॉपिक्स में आपको लगता है बिना रिवीजन किए मैं सम बनाने बैठता हूं तो मेरे को कुछ नहीं याद आता, I need a proper revision, उसी के बाद मैं सम्स बना पाऊंगा। सबसे पहले फर्स्ट पेज में आप अपने पूरे सिलेबस को इन दो पार्ट में डिवाइड कर लो।
जो टॉपिक्स आप इजी टॉपिक्स के अंदर लिख रहे हो उन टॉपिक के लिए रिवीजन के लिए टाइम वेस्ट मत कीजिए। उन टॉपिक को आप सिर्फ क्या कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। आप ऑल्टरनेटिव डे या डेली एक एक टॉपिक उठाइए। से फॉर एग्जांपल आज डिपार्टमेंट के दो सम बनाऊंगा, कल मैं रेक्टिफिकेशन के दो सम बनाऊंगा, बिल्स ऑफ एक्सचेंज के दो सम बनाऊंगा। ऐसे करके रेगुलर बेसिस पे स्विच करके आप दो सम एक सम दो सम एक सम बनाते जाइए। अगर आप सम बना रहे हो और वो सम एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट बन रहा है तो आपको जाके रिविजन करने की जरूरत नहीं। अगर आपसे गलती हो रहा है तो जिस पॉइंट पर गलती हुआ वही पॉइंट जाके आप मेरी कॉपी से, समरी बुक से रिवाइज कर ले और उस, उस, उस पॉइंट को, उस पॉइंट को पर्टिकुलरली देख ले कि मेरे से कहां गलती हुई थी और मैंने क्या मिस्टेक की है। इतना भी आप कर लेंगे तो ये टॉपिक्स आपके फटाफट रेडी हो जाएंगे। टफ टॉपिक्स में आपको रिवीजन करने के लिए टाइम देना होगा, प्रॉपर रिवीजन करना होगा, सारे अच्छे क्वेश्चन एक बार हाथ से बनाने होंगे सो that वो आपके ग्रिप में आए, और फिर उसको time to time, time to time देखते रहना पड़ेगा सो that वो ग्रिप से निकले नहीं। तो आप जब ये बनाते हो ना, आपको एग्जैक्टली समझ में आता है, एग्जैक्टली समझ में आता है मेरे को इस सब्जेक्ट में कहां पर टाइम देना और कहां पर सिर्फ प्रैक्टिस से निकालना है, कहां पर मेरे को टाइम देने की जरूरत नहीं है, सो that minimum time में आप मैक्सिमम, मैक्सिमम एफर्ट्स देकर या मैक्सिमम एफिशिएंसी से आप अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर सको। जो, जो टफ टॉपिक्स है they should get 80% of your time. जो इजी टॉपिक्स है they should get 20% of your times. 20% of your time में आप अपने इजी टॉपिक को सिर्फ प्रैक्टिस करके कंप्लीट कीजिए। 80% ऑफ टाइम जो सब्जेक्ट को डिवोट करना चाहते हैं वो आप टफ टॉपिक्स पर दीजिए सो that आपका सब्जेक्ट ओवरऑल तरीके से कवर हो सके। तो सबसे पहला काम फर्स्ट पेज में आप ये करोगे। नेक्स्ट 10 पेज आप छोड़ोगे क्या चीज के लिए, to note down your mistakes and important points और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ चैप्टर जो आप एग्जाम से पहले वाले दिन देखना चाहते हो। आपके एग्जाम के पहले वाले दिन अगर आप एक ग्रुप दे रहे हो तब तो आपके पास एक दिन का टाइम रहता है, दोनों ग्रुप दे रहे हो तो आपके पास टाइम ही रहता, टोटल मिला के 8 से 10 घंटे पढ़ने का टाइम रहता है। अगर आप ये बना के रखोगे कि हर चैप्टर के कौन से अच्छे पॉइंट्स है जहां मैं मिस्टेक करता हूं और कौन से अच्छे क्वेश्चन है जो मेरे को लास्ट टाइम में देखने हैं, आप जब एग्जाम से पहले रिविजन करने बैठोगे सिर्फ इतना ही पोर्शन रिवाइज करना है, that's it. आप एग्जाम में जाइए, आपको कुछ और करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो आप नेक्स्ट 10 पेज छोड़ दो क्या चीज के लिए, हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जहां आप मिस्टेक्स कर रहे हो एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको लगता है एग्जाम से पहले आपको देखना चाहिए, ये आप 10 पेज में लिखोगे। एंड उसके बाद आप अपनी प्रैक्टिस शुरू करोगे हर चैप्टर की। आज मैं ये क्वेश्चन बना रहा हूं, ये क्वेश्चन बना रहा हूं, ये क्वेश्चन बना रहा हूं, हर चैप्टर की आपकी प्रैक्टिस उसी कॉपी में चलती रहेगी। ये सबसे पहला काम है सब्जेक्ट को डिवाइड करना। Before you start your revision please divide your subject. Please ये देख लेना तभी रिवीजन करने के लिए बैठना, नहीं तो आप जो टाइम डिवोट करोगे वो टाइम उल्टी पुल्टी जगह पे लगेगा जिसका कोई फायदा नहीं होगा। मिनिमम टाइम में अगर मैक्सिमम एफिशिएंसी से काम करना है तो ये सबसे अच्छा तरीका है।
दूसरा, सर कितने आवर्स डिवोट करने चाहिए Financial Accounting सब्जेक्ट को हर दिन? देखो आवर्स डिपेंड करते हैं, आप एक ग्रुप दे रहे हो या दो ग्रुप। दोनों ग्रुप दे रहे हो तो हर सब्जेक्ट को थोड़ा कम कम आवर में कंप्लीट करना होगा, नहीं तो दोनों ग्रुप का रिवीजन नहीं होगा। एक ग्रुप दे रहे हो तो आपके पास थोड़ा कुशन रहता है, ठीक है मैं थोड़ा ज्यादा टाइम दे सकता हूं हर सब्जेक्ट को और उसको थॉरोली कंप्लीट कर सकता हूं। बट मैं ये बोलना चाहता हूं Financial Accounting जैसे सब्जेक्ट को अगर आप किसी दिन प्रैक्टिस करने का सोच रहे हो कि मैं इजी टॉपिक्स के क्वेश्चंस बनाऊंगा, एक घंटे का टाइम दो, दो चैप्टर सेलेक्ट किया, उनसे दो दो क्वेश्चन बनाए, चार क्वेश्चन एक घंटे में बनाया, that's it, आपके Financial Accounting की प्रैक्टिस कंप्लीट। बट किसी दिन अगर आप सोच रहे हो मैं ये चैप्टर रिवाइज करने बैठूंगा, से फॉर एग्जांपल आज मेरे को ब्रांच रिवाइज करना है, तो तीन से चार घंटे उस दिन आपको देने चाहिए इस सब्जेक्ट को, दो घंटे के दो दो स्लॉट। पहला दो घंटे में आपने से फॉर एग्जांपल डिपेंडेंट ब्रांच पढ़ के अच्छे से रिवाइज करके उनके थोड़े बहुत क्वेश्चंस बना के देख लिए। सेकंड में आपने फॉरेन ब्रांच इंडिपेंडेंट ब्रांच देख लिया। नेक्स्ट दिन और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट मैंने दे रखी है उन सारे क्वेश्चन को कवर किया। जब आप किसी चैप्टर को रिविजन करने के लिए टाइम दे रहे हो तो तीन से चार घंटे आपको उस दिन या नेक्स्ट डे आपको टाइम देना चाहिए, सो that thoroughly पूरा आप रिवाइज कर सको। और अगर आप सिर्फ प्रैक्टिस कर रहे हो इजी टॉपिक्स का तो एक घंटे भी अगर आप चार पांच क्वेश्चन बना लेते हो डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स के, that's it, उससे ज्यादा आपको देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये डिपेंड करता है आप उस दिन प्रैक्टिस कर रहे हो या रिवीजन कर रहे हो। रिवीजन कर रहे हो तो थ्री से फोर आवर्स, दो दो घंटे के दो स्लॉट, और अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो तो सिर्फ एक घंटा देने से काम हो जाएगा। टोटल Financial Accounting के सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है ये डिपेंड करता है आपका किन टॉपिक्स पे पकड़ है और किन टॉपिक्स पे पकड़ नहीं है। अगर ज्यादा टॉपिक्स ऐसे हैं जिसमें आपका पकड़ है तो कम से टाइम कम टाइम के अंदर आपका ये सब्जेक्ट रेडी हो जाएगा। अगर ऐसे टॉपिक ज्यादा है जो टफ है जिनको आपको बैठ के रिवाइज करना पड़ेगा तो थोड़ा ज्यादा टाइम लगेगा। आपको हर टॉपिक को एडिक्वेट टाइम देना चाहिए। सर एडिक्वेट टाइम क्या होता है वो आप डिसाइड करोगे। से फॉर एग्जांपल आपको ब्रांच से बहुत डर लगता है तो हो सकता है आपको एक दिन में चार घंटे देने से ना हो, दो या तीन दिन आपको चार चार घंटे देके प्रैक्टिस करके उसको कंप्लीट करना हो। बट आपको लगता है हायर परचेज में आराम से दो घंटे में कर सकता हूं, तो वो उस दिन दो घंटे में पढ़ाई किया, एक घंटा क्वेश्चन बनाया, that's it. उसके बाद नेक्स्ट डे से उसका क्वेश्चन ईजी वाले में डाल डाल के रेगुलर थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस कर लिया। तो ये बिल्कुल डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको कितना टाइम देना पड़ेगा एंड उस लिस्ट के ऊपर कि कितने टॉपिक्स आपके लिए ऐसे हैं जो आप बिना देखे कर सकते हो, कितने टॉपिक्स में आपको थॉरो रिवीजन लगेगा। उसके बेसिस पे हर सब्जेक्ट पे टाइम डिवोट करना पड़ेगा, हर सब्जेक्ट में टाइम डिवोट करना पड़ेगा। रिवीजन का मेथोडोलॉजी क्या होना चाहिए? रिवीजन का मेथोडोलॉजी होना चाहिए जब भी कोई चैप्टर को प्रैक्टिस जो कर रहे हो उनको तो प्रैक्टिस करते जाओ, उनके लिए कोई रिवीजन नहीं, जहां गलती हो रहा है सिर्फ उतना पोर्शन रिवाइज करते जाओ। जो आप थॉरोली रिवाइज करना चाहते हो जिन चैप्टर्स को, उनका रिवीजन मेथोडोलॉजी होगा। स्टेप वन, आप मेरी कॉपी या समरी नोट्स उठाओगे, कॉपी उठाकर आप क्या करोगे, सारे जो उस चैप्टर के नोट्स है वो नोट्स आराम से पढ़ना शुरू करोगे। अब आपने नोट्स में पॉइंट वन पढ़ा, पॉइंट टू पढ़ा, पॉइंट थ्री पढ़ा, पॉइंट थ्री में एक टॉपिक कंप्लीट हुआ, आपको लगता है इस पे एक क्वेश्चन बना लेना चाहिए सो that ये टॉपिक होलिस्टिकली कंप्लीट हो जाए। एक या दो क्वेश्चन उससे उठाओ, उसके बनाओ, वो topic complete. Then go to the point four, point five, point six, ऐसे करके आप टॉपिक वाइज टॉपिक उसको पढ़ते जाए एंड एक या दो क्वेश्चन हर टॉपिक से बनाते जाए सो that उस टॉपिक पे आपका एप्लीकेशन वाइज ग्रिप आने लग जाए।
जैसे ही ऐसे करके आप पूरे टॉपिक को रिवीजन कंप्लीट करते हो, अब आप देखो लिस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में कुछ और क्वेश्चन बचे हैं क्या। अगर एक दो चार क्वेश्चन बचे हैं तो उन क्वेश्चन को नेक्स्ट डे या उसी क्वेश्चन उसी दिन एक घंटा दे के प्रैक्टिस करके उस टॉपिक को पूरा कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप कॉपी से आपको रिवाइज करना है, कॉपी नोट से आपको रिवाइज करना है। इस कॉपी नोट से रिवीजन करने से फायदा होता है, थ्योरी और एमसीक्यूज भी साथ साथ कवर होते चले जाते हैं, क्योंकि थ्योरी पढ़ते हो तो वो थ्योरी और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की नॉलेज भी आते चली जाती है। फिर हर टॉपिक के एक या दो क्वेश्चन साइमल्टेनियसली प्रैक्टिस करेंगे, फिर प्रैक्टिस करेंगे बैलेंस जो बचे हुए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट देता हूं, आपने देखा प्रैक्टिस करते समय दस में से चार क्वेश्चन आपने कर लिए, छह बाकी है। अब ये छह क्वेश्चन मेरे को और प्रैक्टिस करनी है ताकि मेरा ये चैप्टर पूरा का पूरा होलिस्टिकली कवर हो जाए। ये तीन चीज आपको करने का है। ये हो गया जब आप खुद से रिवाइज करना चाहते हो। अगर आपको लगता है कोई टॉपिक ऐसा है जो आप भूल चुके हो, अब आप बैठ रहे हो तो रिवीजन हो नहीं रहा है, मेरे Revision Videos, मेरे Revision Videos almost every topic के यूट्यूब पे है। Revision वीडियो जब आप देखने चाहते हो ना, उसमें नया पुराना नहीं देखा जाता। अगर आपको हायर परचेज रिवीजन करना है तो ऐसा नहीं है कि ये ये वीडियो नया है कि ये वीडियो पुराना है, because hire purchase का कॉन्सेप्ट तो हमेशा से सेम ही था। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हर चैप्टर के Revision वीडियो की लिंक डाल रहा हूं। आपको जब भी रिवीजन करना हो आप कुछ ना करें, रिवीजन लिंक को खोलें, एक बार मेरा रिवीजन अच्छे से सुने, खुद से थोड़े क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें, that's it, बात खत्म। या थोड़ा थोड़ा आधी घंटा रिवीजन सुना, आधी घंटा सुनने के बाद एक आध क्वेश्चन बना लिया। से फॉर एग्जाम्पल हायर परचेज ही आप रिवाइज कर रहे हो तो आपने पहले कैश प्राइस, इंटरेस्ट वगैरह कंप्यूटेशन मेरे से अच्छे से सुना, फिर आप कैश प्राइस और इंटरेस्ट के दो क्वेश्चन बना लिए, फिर आप बुक्स ऑफ हायर परचेजर सुने, बुक्स ऑफ हायर परचेजर का एक क्वेश्चन बना लिया, फिर आपने रीपोजिशन का ज्ञान सुना, रीपोजिशन का एक दो क्वेश्चन बना लिया। ऐसे करके आपने मेरा ज्ञान सुनते गए, एक आध क्वेश्चन देखते गए, ज्ञान सुनते गए, एक आध क्वेश्चन देखते गए। इससे आपका पूरा होलिस्टिकली रिवीजन हो जाएगा जब आप रिवीजन करने बैठोगे। तो जब कोई चैप्टर में ऐसा लगता है सर मुझे कुछ नहीं याद आ रहा है, मुझे हेल्प चाहिए किसी की रिवीजन करने के लिए, कॉन्सेप्ट रिवाइज याद करने के लिए, आप जरूर Revision वीडियो फॉलो करें जो मैंने इस, इस पर्टिकुलर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे दिए हुए हैं। वो बहुत हेल्प करेंगे और आप टाइमली सब कुछ कंप्लीट कर पाएंगे, टाइमली सब कुछ कंप्लीट कर पाएंगे। ये रिवीजन मेथोडोलॉजी आपको फॉलो करना चाहिए for the subject of financial accounting. Easy chapters के लिए प्लीज इतने इतने सारे काम धाम नहीं करने, प्रैक्टिस कीजिए, जहां गलती होता है बस उतना रिवाइज कीजिए, बार बार पूरा पूरा रिवीजन करने का जरूरत नहीं है। इसके बाद रिवीजन सीक्वेंस क्या होना चाहिए इस सब्जेक्ट को रिवाइज करने के लिए। सबसे पहले आप पकड़ोगे सेट नंबर वन जो मैंने बनाया फाइनल अकाउंट्स का सेक्शन। ये एग्जाम में तीस मार्क के आसपास ये चैप्टर से आपको क्वेश्चन दिखाई देंगे। इस सेट में रेक्टिफिकेशन सबसे पहले करोगे, final accounts of sole proprietorship, उसके बाद single entry, NTO and department. ये पांच चैप्टर इस सेक्शन में आप कंप्लीट करोगे। ये पूरे के पूरे ट्रेडिंग पीएल वाले बनाने वाले चैप्टर्स है। ये सबसे पहले आप कंप्लीट करोगे क्योंकि इनसे आगे के चैप्टर्स रिलेटेड है। ये कर लिया तो आगे के चैप्टर्स में इस कॉन्सेप्ट को यूज करके आप बहुत फटाफट रिविजन कर सकते हो।
सेट टू में insurance claim, branch consignment, JV, ये भी almost link to final account है। इंश्योरेंस क्लेम में आपको ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ता है, स्टॉक का वैल्यू निकालना पड़ता है, ब्रांच में ट्रेडिंग पीएल वगैरह बनाते हैं, प्रॉफिट्स वगैरह कैलकुलेट करते हैं, सेम कंसाइनमेंट में, सेम जेवी में। तो अगर आप सेट वन करके रखोगे तो सेट टू फटाफट हो जाएगा और ये सेट टू बीस मार्क्स के आसपास आपको एग्जाम में दिखाई देगा। ये पूरे फाइनल अकाउंट से रिलेटेड। इसके बाद नेक्स्ट सेट आप पकड़ोगे लीज हायर परचेज, पांच से दस मार्क का एग्जाम में आपको दिखाई देगा, लीज एएस नाइनटीन और हायर परचेज। पहले लीज रिवाइज करें, देन हायर परचेज में जाए। नेक्स्ट आप करोगे पार्टनरशिप अकाउंट, जो चौदह से बीस मार्क्स के लिए एग्जाम में आपको दिखाई देगा पार्टनरशिप अकाउंट्स। फिर इसके बाद आप जाओगे basics, BRS, depreciation, bills of exchange, AS ten. AS ten और डेप्रीसिएशन हमेशा साथ में रिवाइज करो, पहले एएस टेन कंप्लीट करो, फिर उसके बाद डेप्रीसिएशन के सम्स बनाओ, बात कंप्लीट। ये दस से पंद्रह मार्क का पोर्शन। एंड लास्ट में आप जाओगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, जो आपके लिए बच गए उन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स का आप रिविजन करोगे। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में मेरे कॉपी के नोट्स एक बार रिवाइज पढ़ोगे, अच्छे से रिविजन करोगे, फिर जो क्वेश्चन मैंने बुक में दे रखे उतने एक बार प्रैक्टिस करोगे, दैट्स इट, उससे ज्यादा कुछ नहीं कर रहा। मेरे एएस के सारे Revision Videos मैंने डाल रखे हैं, मैं लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में शेयर करूंगा। अगर वो वीडियो आप देख लेते हो तो मैं श्योर करता हूं बीस मार्क्स का तो आपको पंद्रह से बीस मार्क्स जो एएस आएगा आपको पूरा वहां से दिखाई देगा, आपको सारी चीज समझ में आएगी कैसे आपको करना है। तो ये आपका Revision का सीक्वेंस होना चाहिए। ये सीक्वेंस फॉलो करोगे तो आप देखोगे फटाफट चीजें कनेक्ट करते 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 आप Revision कर रहे हो। सर पहले हम लोग बेसिक्स रिवाइज नहीं करें, कभी नहीं। आपने Financial Accounting सब्जेक्ट पूरा पढ़ लिया तो अब आपको बेसिक्स पहले नहीं देखना, पहले इंपॉर्टेंट मोटे मोटे चैप्टर्स कंप्लीट करो, then go to the other chapters. ये Revision होने के बाद मेन जो जो बच्चे मैक्सिमम छोड़ देते हैं वो होते हैं तीन घंटा बैठ के मिक्स्ड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना। जब इंडिविजुअल चैप्टर करते हैं ना तो कॉन्फिडेंस रहता है, बट जब एक ही साथ एक ही पेपर के अंदर दस चैप्टर के क्वेश्चन आते हैं ना, बहुत बच्चे हड़बड़ा जाते हैं। ये mock test are very important. आपको दो फुल सिलेबस टेस्ट हंड्रेड परसेंट देने चाहिए। एक टेस्ट आपको देना चाहिए immediately after completion of revision. जैसे ही आपका Revision कंप्लीट हुआ सात दिन के अंदर आप एक टेस्ट शेड्यूल कर लो, उसको कंप्लीट करो। और एक टेस्ट आपको देना चाहिए in the last month before exam. कोई भी लास्ट मंथ बिफोर एग्जाम एक संडे को बैठे रात को तीन घंटा और अच्छे से पेपर लिखा, ताकि Financial Accounting में कहां कहां मैंने अभी रिवाइज किया था, कहां कहां प्रॉब्लम है पता चल जाए, और इन चीजों को आप लास्ट मंथ में रिवाइज करके सॉल्व करके आप आराम से एग्जाम में जा सके। तो दो फुल मॉक टेस्ट आपको इस सब्जेक्ट में देने चाहिए। हम मॉक टेस्ट लेते हैं, institute का भी मॉक टेस्ट पेपर आता है, बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल, आप अगर बैठ के अच्छे से देते हो कोई चीज की कमी नहीं है। बट ये तीन घंटे बैठ के अगर आप पेपर लिखोगे तो आपको एग्जाम हॉल में डर नहीं लगेगा, आपको सारी चीजें आपको कैसे करनी है वो बिल्कुल आपको पता चलेंगी। मॉक टेस्ट देने से पहले जरूर मेरे gurugyan के वीडियोस रेफर कीजिएगा, gurugyan के वीडियोस रेफर कीजिएगा। ये gurugyan के वीडियोस की भी मैं लिंक डाल रहा हूं डिस्क्रिप्शन में, ये आपको बहुत हेल्प करेंगी जब आप अपना टेस्ट देने बैठोगे, जब आप अपना फाइनल एग्जाम देने बैठोगे। जरूर gurugyan के वीडियोस देखने के बाद मॉक टेस्ट देने बैठिएगा।
एमसीक्यूज के लिए अलग से कुछ नहीं करना, जब आप रिवाइज करोगे कॉपी से आपको सब चीज क्लियर होते चली जाएगी। मेरे एमसीक्यूज के तीन वीडियो डाले हुए हैं यूट्यूब पे, जिसमें मैंने अपना एक पूरा डेढ़ सौ दो सौ एमसीक्यूज का एक पूरा एक शीट बनाया है जिसको मैंने सॉल्व करवाया है थॉरोली। अगर वो आप देख लेते हो तो आप देखोगे एग्जाम में पंद्रह एमसीक्यूज के अंदर दस से बारह एमसीक्यूज वैसे ही आएंगे, दो तीन एमसीक्यू आपने जो कॉपी नोट्स पढ़े हैं उससे आप आराम से सॉल्व कर पाओगे। तो आप अगर वो एमसीक्यू वीडियो देख लेते हो तो आपको अलग से कुछ नहीं करना, बस वो एमसीक्यू वीडियो देखते समय क्वेश्चन देखा, पहले खुद से ट्राई किया, फिर मेरा आंसर देखा। ऐसा नहीं है कि सर बोलते जा रहे हैं मैं सुनते जा रहा हूं, खुद भी ट्राई करते जाओ, प्रिंट निकलवा लो, वो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ का लिंक है, प्रिंट निकाल लो, एक एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, मेरे साथ डिस्कशन देखते जाओ, बात कंप्लीट। सर थ्योरी कैसे करना है? सर थ्योरी का क्वेश्चन भी आता है, जो आप कॉपी नोट से पढ़ाई करोगे, रिवीजन करोगे, थ्योरी भी साथ साथ कंप्लीट हो जाएगा, अलग से थ्योरी के लिए बैठना नहीं पड़ता है। इस तरीके से पूरे का पूरा Financial Accounting का सब्जेक्ट आपको रिवाइज करना है और आपको अपना रिवीजन इसी तरीके से कंप्लीट करना है। अगर मैंने जितने पॉइंट्स बोले आप फॉलो करते हो, मैं अश्योर करता हूं सिक्सटी प्लस आपका कोई रोक नहीं सकता, एग्जेम्पशन आपका कोई रोक नहीं सकता इस सब्जेक्ट में। सर डे बिफोर एग्जाम कैसे रिवाइज करें? सर बहुत कम टाइम रहता है। डे बिफोर एग्जाम अगर आप अपना रिवीजन अच्छे से करना चाहते हो तो आपके पास जो मैंने बोला वो दस पेज हैंडी होने चाहिए। हर चैप्टर में कौन से टॉपिक्स अच्छे हैं जिनको आपको एक बार अच्छे से देखना है और कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डे बिफोर एग्जाम में सिर्फ वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे से देखोगे तो बाद बाकी इजी टॉपिक्स तो आप आराम से कर पाओगे, उसमें आपको चाप नहीं होगा। मेन है वो इंपॉर्टेंट टेक्निकल टॉपिक्स अगर देख लिया तो मेरा सारा काम निकल जाएगा। डन। तो ये पूरे के पूरे Financial Accounting सब्जेक्ट का Revision strategy. आई होप आप अच्छे से पढ़ेंगे। All the best to all of you. जय हिंद, बाय बाय।